अगर आपकी स्क्रीन पे भी यह वाला एरर आ रहा है 0x80960021 करके यह एरर आ रहा है तो आपको गबराने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है इस एरर का सुलिशन हम आराम से कर सकते हैं फर्स्ट आपने क्या करना है आपको ना सिस्टम एक बार रिस्टार्ट करके देख लेना है अगर एरर रिजॉल्व हो गया तो अच्छी बात है अगर नहीं होता है तो आपने क्या करना है आपने सबसे पहले अपने मेन मेन में जाके अपडेट विंडो अपडेट करके देख कर देना है अभी मैं इसको restart नहीं कर रहा केजूल कर देता हूं इसको मैं फिक है रिश्टार्ट होने के बाद अगर यह जाता है तो अच्छी बात है नहीं इसका लास्ट ऑप्शन जो है हमारे पास तो वह है इसकी Windows की जो है Command के दू हम Windows को इसकी Services है जो उसको restart करेंगे Windows Command की Services restart करने के लिए हम सबसे पहले आपने Windows की प्रेस करके CMD कर देना है और इसको run as administrator आपने run करना है Yes कर देना है सबसे पहले आपने इसकी जो Services चर रही है उसको stop करना है फर्स्ट क्मांड है N A T S T O P Stop B I T S इस क्मांड को आपने करना है The Background Intelligence Services is not started ठीक है उसके बाद आपने एक और सर्विस है उसको भी stop कर देना है W U A U S E R V यह सर्विस है इसको stop कर देना है यह चार तीन चार सर्विस है जो आपने stop करनी है फिर आपने N A T stop A P P I D S V C यह सर्विस आपने stop करनी है अब एक और सर्विस रहे है जो stop करनी है N A T S T O P C R I P T S V C यह सर्विस आपने stop करनी है यह हमने चार सर्विस स्टोप करनी है अब इनको restart करना है द्वारे से start कर देना है सेम प्रसेस रहेगा N A T start जो first हमने बाई टिएस वाली करती वो start कर देनी है यह services बंद होके दोबारे start हो रही है यह रही है यह service within few seconds यह start हो जाएंगी फिर आपने nat htart cryptsvc यह service start कर देनी है यह already start थी ऐसे करके यह चार जो commands हैं आपने लिख लेनी है और यह पहले stop करके आपने दुबारा से इनको start कर देना है और command prompt से exit कर लेना है उसके बाद हमने restart system को restart करना है यह update भी हो जाएगा अब system restart कर देते हैं यह आप देख सकते हैं हमारा system restart हो चुका है और यहां पर कोई भी error नहीं आ रहा अगर आपके system यह error आता है तो आपने यह तीन steps करके देखने हैं फर्स्ट एक बर system restart कर लेना है second में आपने window को update करना है और फिर भी अगर problem solve ना हो तो जो मैंने आपको चार commands बताई हैं वह आपने commands लगानी है इनकी यह windows की services है चार उनको stop करके दुबारा से start कर देना है जिससे आपका जो यह error आ रहा था वह दुबारा से नहीं आएगा तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे next वीडियो में thank you